नमस्का फ्रेंज प्लैनेट हब चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है और इस बार सब्जेक रहेगा 1982 बर्थ बहुत ही बढ़िया सब्जेक्ट है 82 वालों के लिए और कुंडली में बहुत अच्छे पॉइंट दिख रहे हमको तो यहां रासी में केतू बराबर फर्ष्ट जनवरी को ही आजाएगा उसके आसपास जनवरी के पूरा जनवरी से पूरा डिसेंबर तक की बात करेंगे 1982 के लिए जो 82 का पूरा साल था उसमें जो भी व्यक्तिक परसन का जनम हुआ है उनकी बात करेंगे यहां जैसे मैंने बताया आपको केतू और राहू यहां चंदर के साथ केतू चंदर के साथ केतू होने से व्यक्ति का जो हिसाब किताब होता है एक माइंड सेट अप जो होता है वो एक बड़ी कलपना में चला जाता है कल्पना का मतलब होता है बड़े सपने देखना कल्पना मतलब सपने आप reality से हटके बात कर रहे हो हटके सोच रहे हो तो वो कल्पना में चली जाती है सपने वाली बात चली जाती है तो यहाँ चंद्र अपना मन है और उसके साथ केतू बैठा है वो उचका केतू जब उचका बैठा है तो ऐसे व्यक्ति परसन की सोच जो है वो दुनिया से अलग होगी ऐसे व्यक्ति परसन दुनिया से परे होंगे परे मतलब जो व्यक्ति परसन दुनिया में लोग जो है वो एक आम तरह की सोच रखते हैं सुबह उठोए नाए दोए पुझा पाड़ किया जॉब पे गए बिजनेस पे गए और चले आए एक नित्यक्रम है लेकिन इनकी जो सोच रहती है वो दुनिया से हटके रहती है वो दुनिया से कुछ अलग कर दिखाने की बात करते हैं अलग करने की सोच रखते हैं दुनिया में कुछ करके जाना है कुछ भी ऐसा करना है जो दुनिया में अपना नाम रह जाए तो ऐसे व्यक्ति परसन चंद्र जबी भी केतु के साथ होता है तो यहां यह एक कलपना ब व्यक्ति को आप कम मता किये समय आने पर यही व्यक्ति वही चीज में आपको दिखाए देगा वो काम करते हुए जो एक मेरे पास एक कुनली आई थी अपने अमेरिका का को एक स्वीमर है माइकल पेटरिक के फैडरिक ऐसा कुछ नाम है उनका उनकी कुनली मैंने थोड़ी संस 26 गोल्ड मेडल आप समझ सकते हैं 26 गोल्ड मेडल ओलंपिक के अंदर जीतना तो एक बहुत बड़ी एचिवमेंट हो जाती है जब 26 गोल्ड एक की साथ में जीतना और वो एक बहुत बड़ा एचिवमेंट प्राप्त करते हैं ऐसे व्यक्ति बहुत अनोकी सिद्धी लेके पैदा होते हैं तो जब इनका भी चंद्रकेतू साथ में हैं जैसे ये जितने भी धनूरासी वाले हैं उनकी बात कर अगर चंद्रकेतू इनका साथ में हैं ये बर्थ में ये टाइम के अंदर जितने भी जिनम होएं उनकी बात कर रहे हैं तो ये व्यक्ति वो सब फिल्ड म उसके उपर भी बहुत डिपेंड करता है तो यहां चंद्रकेतू साथ में व्यक्ति की कल्पना बहुत बड़ी बना देता है बहुत आदमी कल्पना शक्ति और बहुत इनकी और वो कल्पना शक्ति बहुत मजबूत होती है ऐसा नहीं कि आज सोच लिया कल्प पाने में बैठ वैसा इनका काम नहीं है जो सोचा है उसके उपर फोकस करके उसमें आगे निकलना है उसमें कैसे बढ़ना है वो ग्रह अपने आप उनको लेके जाते है यहां राहू उचका है मिधून रासी का राहू मैंने बहुत से वीडियो में बताए राहू जबी भी उचका हो राहु कल्यूक का बेताच बाद्शाह है जुकती है दुनिया जुकाने वाला चाहिए वो राहु का मंत्र है राहु जैसे चलता है वैसे दुनिया चलते उसके साथ हूँ स्ने अमरित प्या हुआ इक है है बहुत बड़ा आदमी है वजन वाला हजार किलो का वजन है वो आदमी को आप समझते क्या हो जब ये कुनली में ऐसा राहू स्ट्रॉंग हो जाता है या रसब में या मिठून में तब बात अलग हो जाती है कन्या में भी इतना इफल तुला में भी उतना इफल स्वग रही होता है जिसकी कुली में राहु तेज होता है देखना 40 के बाद इनका जीवन इतनी उंचाई पे जाते है इतनी टॉप पे जाते है जो इनको पकड़ना इनको मिलना जो साथ में पड़े हुए लोग है जैसे आज बड़े-बड़े सेलिब्रिटी हैं बड़े-बड़े बिजन बिजनेस टाइकून है मितुन रासिका राहु निताम बानी जी कुली में बैठा हुए मितुन रासिका राहु अदानी साथ की कुली में बैठा है मितुन रासिका राहु जैफ बैजोस की कुली में बैठा है मितुन रासिका राहु ऐसे बहुत से मेरे पास कुली है जैसे मै राहू के पास मेजमराइंग है, वो उसके पास जादू है, वो खीचता है आदमी को, वो जैसे चलते वैसे दुनिया चलाते है, मतलब दुनिया उनकी पीछे चलती है, उनको चलना नहीं पड़ता है, जैसे राहू उचका होता है, यहां राहू आपका उचका है, आप समझ ल 40 आपका हुआ है अभी देखना 41 जैसे लगेगा आपको यह 40 ही 40 41 के अंदर ही ऐसी कुनली की रेंज बनेगी आप खुद ताजब हो जागे दूसरे ग्रहों की बात करते हैं शनी शनी भी यहां बैठेगा करीबन पूरा साल तक एक महीना सप्टेंबर का तीस तारीक सप्टेंबर तक यहां बैठा है तो यह कुनली में शनी भी बहुत बढ़िया फल देगा थोड़ा तपाएगा आपको थोड़ा संगर्स कराएगा लेकिन वो संगर्स आपको जीवन में काम लगेगा बिजनस के अंदर काम के अंदर आप को पूरा निचोड देगा, लेकिन जो आदमी सीखा हुआ है, गिर के फिर से ख़ड़ा होना, फिर से गिरना, फिर से खड़ा होना, फिर से गिरना, फिर आदमी वह बड़ा बनता है, इसके लिए यहां शनी थोड़ा आपको 36-30 तक पूरा तपा दिया अभी आपकी अवस्ता खतम होगा अभी सनी का जो पावर है वो यहां खतम हो जाता है यहां गुरू और शनी साथ में शनी यहां कब आएंगे लाश्ट में जैसे मैंने बुला सब्टेमबर के बाद तो यहां तीन मेंने गुरू सनी साथ में लेकिन ऐसे उसके पहले गुरू यहां अकेला रहेगा तो लगनेश यहां 11 थाउस में जाके बैठेगा इससे बड़ा राज्यो क्या हो सकता है जब लगनेश का 12 इलेवन्थ हाउस में जाके बैठना और खुद अपने तीसरे स्थान को पंचम स्थान को और राहू को देखना राहू को बल मिलेगा क्योंके ऑल लेड़ी गुरू तुला रासी में बैठा है शुक्र की रासी में राहू के गुरू की रासी में बैठा है इसने वो काम करेगा इनका गुरू का काम नहीं करेगा इनको पावर देगा इसलिए ये कुंडली जादा स्टॉंग हो जाती है आप समझे मेरी बात को अगर आपके दूसरे प्लानेट्स भी स्टॉंग है तो ये कुंडली में बहुत बड़ी रेंज बन जाएगी बहुत ताक अंदर तो शुक्रतेज हो गया तो गुरू बल मिलेगा गुरू उसको बल देगा और कौन सी रासी में ग्रह बैठा है और वो किस तरह से बैठा है उसके उपर बहुत माइने रखेगा जैसे ये गुरू खाली गुरू का धर्मन नहीं निवाएगा लेकिन वो कौन से घर मे बैठा वो माइने में लखेगा अब बोलोगे गुरू तो अलग बात है गुरू देवो का ग्रह है ये तो दानों की रासी में जाके बैठा है आकिर उसको काम करना है उसको ड्यूटी दी गई है कि आपको काम करना है आप मंगल की रासी में बैठेगा वो शनी की रासी में बैठेगा या फिर कैसे बैठेगा या नीच का बैठेगा या उच का बैठेगा उसके उपर बहुत डिपेंड करता तो यहां गुरू तुला रासी में बैठके राहू को बल दे रहा है और खुद राहू के उपर उसकी डश्टी है गुरू का भी राहू को बल मिलता है क्यों 82 बर्थ वाले ये कुंडली बहुत टॉप की देखना 40 के बाद आपका जीवन ऐसे चेंज होगा ऐसे चेंज होगा कोई ऐसा मिरेकल होगा जादू चलेगा जादू ही चड़ी आएगी आपके पास और ऐसी जादू की चड़ी चलेगी आपकी जिन्दगी बदल ही जाएगी और राहू आपको टॉप पे पहुँचाएगा इसके लिए आपको मेन आपकी कुंडली को खोल के देखना है दसा अंतर दसा चेक करनी है दूसरे प्लैट्स कैसे उसको चेक करना है और बहुत ही धिहान अभी तो बहुत बड़ी आराज्योग चल रहे है कुंडली के अंदर क्योंकि यहाँ अभी गुरू चल रहे है आपका तो यहाँ यही टाइम में यही टाइम में सेटिंग करेगा आपका जो भी हिसाब किताब है वो अभी आपको मिलने वाला है, जो भी बड़ी रेंज बनानी है उसकी निव इंफरेस्ट्रक्टर जिसको भोलते हैं पाया, वो पाया डालने के लिए भी आया है हिसाब की दब चेंज हो जाएगा अपना इसे और की वड़ लेके आऊंगा तब तक के लिए नमस्कार